जय हिंद साथियों, आज हमारा ये जो है reasoning में वेन आरेख की दूसरी वीडियो है, यानी दूसरी क्लास है। पहली वीडियो में हमने पहले टाइप के क्वेश्चन के बारे में बात करी थी, तो आज हम जो है वो दूसरे टाइप के क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे और दोनों ही टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए आज का क्वेश्चन नंबर उनतीस यानी आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, दिए गए आरेख में वृत्त, यानी यहाँ पर एक इमेज दे रखी है, यानी सर्किल किसी और पेशे को प्रदर्शित करेगा, ट्रायंगल किसी और पेशे को प्रदर्शित करेगा, रेक्टेंगल किसी और चीज को प्रदर्शित करेगा और उसी में से यानी जो डाटा दे रखा होगा इमेज के माध्यम से उसमें हमें क्वेश्चन को फिगर आउट करना होता है। जैसे दिए गए आरेख में वृत्त को पेशेवर को दर्शाए दर्शाता है, यानी वृत्त सर्किल किसको, पेशेवर, वर्ग नर्तकों को, वर्ग क्या है ये नर्तक, और त्रिभुज संगीतकारों को, त्रिभुज संगीतकार, त्रिभुज संगीतकारों को, और आयत यूरोपियन को, आयत ये यूरोपियन। इसके बाद प्रश्न में पूछा है आरेख में विभिन्न क्षेत्रों को एक से ग्यारह तक संख्याएं दी गई हैं, यानी ये डिटेल में संख्या दे रखी है और पूछा गया निम्नलिखित में से कौन न तो नर्तक है न ही संगीतकार है किंतु पेशेवर है और यूरोपियन नहीं है। देखिए तीन पॉइंट दे रखे हैं, ना तो नर्तक होना चाहिए, ना ही संगीतकार होना चाहिए और ना ही यूरोपियन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, पेशेवर। देखिए पेशेवर का मतलब क्या है, सर्कल। इस सर्कल में जितने भी संख्याएं हैं, जैसे दस ये पेशेवर हैं, तीन पांच सात नौ ये पेशेवर के साथ साथ और भी हैं जो ट्रायंगल में आ रहे हैं, तो वो क्या हो जाएंगे, साथ में पेशेवर के साथ में संगीतकार भी हो जाएंगे। जो रेक्टेंगल में आ रहे हैं वो साथ में यूरोपियन भी हो जाएंगे। लेकिन हमसे पूछा है ना तो नर्तक हो, ना ही संगीतकार हो, ना ही यूरोपियन हो, क्या हो, केवल पेशेवर हो। तो पेशेवर केवल के लिए क्या बच रहा है, ये वाली संख्या यानी दस बच रही है। तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी दस। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न आकृति में त्रिभुज बढ़इयों को निरूपित निरूपित करता है। त्रिभुज यानी ये किसको निरूपित कर रहा है, बढ़ई को। वृत्त लोहारों को, सर्किल जो है ये लोहार, और इसके बाद आयत मछुआरों को, ये क्या है, मछुआरे।
अब पूछा क्या है, कितने लोग मछुआरे हैं, कितने लोग मछुआरे हैं। देखिए मछुआरे कितने हैं, यानी इस व्रत के, इसके, इस आयत के अंतर्गत जितनी संख्याएँ हैं सब मछुआरे हैं। देखिए कितना, तीन और दो पांच और चार, पांच और चार नौ और एक दस, तो टोटल, टोटल कितने हैं, दस लोग। यानी दस लोग ऐसा पेशा करते हैं जो मछुआरे हैं। यदि इसी प्रश्न में यह पूछा जाता कि कितने लोग केवल मछुआरे हैं, केवल जैसे ही शब्द लगा दिया जाता तब इसके लिए आंसर क्या आ जाता, एक। यानी केवल मछुआरे में क्या संख्या आती, एक आती। यहां पूछा है कितने लोग मछुआरे हैं, यानी मछुआरे के साथ वो और काम करते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हमें ये बताना है कितने लोग। तो जो आयत के अंतर्गत, आयत किसको प्रदर्शित कर रहा है, मछुआरों को। आयत के अंतर्गत जितनी संख्याएं हैं वो सब मछुआरों के लिए काउंट हो जाएंगी। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न वेन आरेख व्यावसायिक प्रशिक्षण एबीसी लेने वाले कुल 50 छात्रों को दर्शाता है। इनमें से प्रत्येक कम से कम एक प्रशिक्षण सत्र में भाग लेता है। कितने छात्र केवल दो प्रशिक्षण सत्रों में उपस्थित हैं? देखिए क्या पूछा, कितने छात्र केवल दो प्रशिक्षण सत्रों में, यानी देखिए ये इमेज आपकी इस तरीके की बनी हुई है ऐसे करके। तो देखिए दो में कौन कौन से खाने आ रहे हैं, यानी ये वाले, ये वाला जो एरिया है ये इस वाले वृत्त में भी आ रहा है और इस वाले वृत्त में भी आ रहा है। ऐसे ही ये वाला जो एरिया है वो इस वाले वृत्त में भी आ रहा है और इस वाले वृत्त में भी आ रहा है, और ये वाला एरिया इस वाले वृत्त में भी आ रहा है और इस वाले वृत्त में भी आ रहा है। तो यही हमसे पूछा है कि कितने छात्र केवल दो प्रशिक्षण सत्रों में उपस्थित हैं, यानी देखिए चार ये, चार ये और पांच ये, चार प्लस चार प्लस पांच, तो चार और चार आठ और पांच तेरह। उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी थर्टीन। नेक्स्ट, वह क्षेत्र ज्ञात कीजिए जो जीव विज्ञान और कंप्यूटर पढ़ने वाले किंतु गणित न पढ़ने वाले छात्रों को दर्शाता है। यानी वो जीव विज्ञान भी पढ़ते हो और साथ में कंप्यूटर भी पढ़ते हो, लेकिन गणित नहीं पढ़ते हो। तो देखिए गणित पढ़ने वालों की संख्या क्या है, ये है, यानी ये। तो हमसे कह रहा है गणित नहीं पढ़ने वाले हो, जीव विज्ञान भी पढ़ने वाले हो और साथ में कंप्यूटर भी पढ़ने वाले हो। तो देखिए ये सात संख्या देखिए, सात कैसी संख्या है जो कंप्यूटर वाले सर्किल में भी आ रही है और जीव विज्ञान वाले सर्किल में भी आ रही है। अब देखिए पांच, ये पांच संख्या जीव विज्ञान में भी आ रही है, कंप्यूटर में भी आ रही है, लेकिन ये गणित के अंतर्गत भी आ गई, तो पांच नहीं होगा, आंसर क्या आ जाएगा इसके लिए सेवन, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित आकृति में वर्ग वकीलों के लिए, वर्ग देखिए ये किसको प्रदर्शित कर रहे हैं, वकील। त्रिभुज साइकिल, साइकिल चलाने वाले।
व्रत पुरुष यानी सर्किल जो है ये पुरुष के लिए है, और आयत स्नातकोत्तर, आयत जो है ये स्नातकोत्तर है। अक्षरों का कौन सा समूह उन पुरुषों को दर्शाता है जो साइकिल चालक नहीं है? देखिए क्या पूछा है, कौन सा समूह उन पुरुषों को दर्शाता है। देखिए पुरुष कौन कौन है, जो इस सर्किल के अंतर्गत हैं वही पुरुष हैं, वही कंफर्म पुरुष हैं। क्या जो बाहर है उनके बारे में नहीं कह सकते, लेकिन जो इस सर्किल के अंतर्गत है, देखो सर्किल को क्या कहा गया है, व्रत पुरुषों को दर्शाता है, यानी जो इस व्रत के अंतर है, अंदर जो है वही पुरुष है। तो अंदर कौन कौन आ रहा है, ई आ रहा है, डी आ रहा है, सी आ रहा है और बी आ रहा है। लेकिन अब पूछा क्या है, उन पुरुषों को दर्शाता है जो साइकिल चालक नहीं है। देखिए साइकिल चलाने वाले कौन कौन नहीं है, साइकिल चलाने वाले कौन कौन है, जी साइकिल चलाता है, एफ साइकिल चलाता है और ई साइकिल चलाता है। लेकिन हम सब पुरुषों के बारे में बात कर रहे हैं, तो इस सर्किल में ई को छोड़कर कितने लोग दिखाई दे रहे हैं, डी दिखाई दे रहा है, सी दिखाई दे रहा है और बी दिखाई दे रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन पहला वाला। बस ये हमें देखना था, पुरुष देखना था और साइकिल ना चलाने वाले देखने थे। तो साइकिल चलाने वाला कौन बचा, केवल एक ही, जो कि पुरुष है और वो साइकिल चला रहा है क्योंकि वो ट्रायंगल के अंतर्गत आ रहा है। तो यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा, पहला वाला बी सी डी, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नीचे दी गई आकृति में त्रिभुज शाकाहारी उत्पादों के लिए, त्रिभुज ये शाकाहारी के लिए है। आयत चॉकलेट को, आयत जो है वो चॉकलेट के लिए है। और व्रत भारत में उत्पादित उत्पादों के लिए है। व्रत जो है वो भारत में उत्पादित उत्पाद वाले उत्पाद को दर्शा रहा है। देखिए अब पूछे क्या, भारत द्वारा निर्मित शाकाहारी चॉकलेट का प्रतिनिधित्व करने वाले अक्षर। भारत द्वारा निर्मित शाकाहारी चॉकलेट, देखिए भारत द्वारा निर्मित यानी ये जो ए है ये भारत में भी आ गया, शाकाहारी में भी आ गया और चॉकलेट में भी आ गया, भारत द्वारा निर्मित, यानी उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, भारत द्वारा निर्मित शाकाहारी चॉकलेट। देखिए भारत द्वारा निर्मित, भारत के अंतर्गत ए आ रहा है और चॉकलेट जो है वो इसमें भी आ रहा है और शाकाहारी ट्रायंगल में भी आ रहा है। बाकी और कोई अक्षर जो है आपका कंबाइंड रूप से तीनों में नहीं आ रहा है। आंसर क्या हो जाएगा, ए। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न आकृति में वर्ग एशिया वासियों को, वर्ग यानी ये एशिया वासियों को, त्रिभुज लेखक, ट्रायंगल ये लेखक के लिए है, व्रत पिता के लिए, व्रत ये पिता के लिए है, और आयत अभिनेताओं के लिए, आयत अभिनेताओं के लिए। अक्षरों का कौन सा सेट उन अभिनेताओं को प्रतिनिधित्व करता है जो लेखक है? देखिए लेखक कौन है, लेखक कहां दे रखा था, त्रिभुज लेखक है तो, और पूछा क्या है, अभिनेताओं का प्रतिनिधित्व करता है जो लेखक है। देखो अभिनेता यानी जो इस आयत के अंतर्गत है वही अभिनेता है। तो अभिनेता कौन कौन है, बी, डी, जी और एफ। लेकिन साथ में कह रहे हैं लेखक भी होना चाहिए, तो लेखक ट्रायंगल वाले होने चाहिए। तो देखो डी आयत में भी आ रहा है और जी आयत में भी आ रहा है, और ये दोनों ही त्रिभुज के अंतर्गत आ रहे हैं, यानी उत्तर क्या हो जाएगा, डी और जी, जो कि अभिनेता हैं और साथ में लेखक भी है। तो ऑप्शन कौन सा वाला मिल जाएगा, option A, first option. Next, निम्नलिखित आकृति में वर्ग लोकतंत्रवादियों को, वर्ग जो है ये लोकतंत्रवादियों के लिए हो गया, त्रिभुज शिल्पकारों के लिए हो गया, त्रिभुज ट्रायंगल ये शिल्पकारों के लिए हो गया, व्रत भारतीयों के लिए हो गया, व्रत भारतीय, ये यूपी पुलिस कांस्टेबल 2018 का क्वेश्चन है, और आयत पिताओं के लिए हो गया, यानी ये आयत पिता। पूछा क्या है, अक्षरों का कौन सा सेट या कौन सा अक्षर उन भारतीयों को दर्शाता है जो लोकतंत्रवादी है। देखिए लोकतंत्रवादी का मतलब वर्ग के बारे में बात कर रहा है और भारत का मतलब सर्किल के बारे में बात कर रहा है, यानी सर्किल में और वर्ग में कौन कौन है। देखिए सी है और ए है, ए तो आ गया वर्ग के अंतर्गत, हमें तो देखना है भारतीय और लोकतंत्रवादी। देखिए बी है, बी भारतीय भी है और लोकतंत्रवादी भी है, ऐसे ही सी भारतीय भी है लोकतंत्रवादी भी है, लेकिन सी जो है वो साथ, वो सॉरी बी जो है साथ में शिल्पकार भी है। लेकिन हमसे क्या पूछा है, कौन सा अक्षर उन भारतीयों को दर्शाता है जो लोकतंत्रवादी है। तो आंसर इसके लिए क्या हो जाएगा, देखिए होना तो चाहिए था सी, लेकिन यहां पर क्या क्या रखा है, कौन सा अक्षर उन भारतीयों को दर्शाता है जो लोकतंत्रवादी है। तो देखिए बी भी तो साथ में दर्शा रहा है भाई, बी भी भारतीय है और लोकतंत्रवादी है, साथ में वो शिल्पकार भी है, लेकिन ऐसी उन्होंने कंडीशन नहीं रखी है कि वो और कुछ नहीं होना चाहिए। तो यहां पर आंसर क्या आ जाएगा, सी और बी दोनों ही, सी और बी दोनों ही।
नेक्स्ट, निम्नलिखित आकृति का अध्ययन कीजिए और दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। देखिए आयत क्या है, आयत क्या है, लेखक है, वृत्त क्या है, संगीतज्ञ है, और त्रिभुज क्या है, शिक्षक। कितने शिक्षक हैं जो ना तो लेखक हैं और ना ही संगीतज्ञ हैं? कितने शिक्षक हैं जो कि ना तो वो लेखक हो और ना ही संगीतज्ञ हो? यानी इस त्रिभुज के अंदर ऐसी कौन सी संख्या दिखाई दे रही है जो केवल त्रिभुज में ही हो, वृत्त में ना हो और आयत में ना हो? तो बची भी कौन सी संख्या रह गई, ये एक। यानी ऐसे कितने शिक्षक हैं जो केवल शिक्षक ही हैं, ना तो वो लेखक हैं और ना ही वो संगीतज्ञ हैं। आंसर क्या जाएगा, एक। नेक्स्ट, त्रिभुज गायक है, वृत्त जो है सर्कल वो वायलिन वादक है, और ये आयत कलाकार है, और ये ये वाला जो आयत है ये नर्तक के रूप में। पूछा क्या है, दी गई आकृति में कौन सा अक्षर उन कलाकारों को दर्शाता है जो नर्तक, गायक और वायलिन वादक भी हैं? यानी नर्तक भी हो और गायक भी हो और वायलिन वादक भी हो। अब देखिए क्यू नर्तक भी है, इसके अंतर्गत आ गया। क्यू गायक भी है, देखो क्यू इसके अंतर्गत भी आ गया, यानी नर्तक भी हो गया क्यू और गायक भी हो गया, नर्तक भी हो गया और गायक भी हो गया। वायलिन, अब देखिए वायलिन में भी इसमें क्यू आ गया, तो क्यू कैसा है, क्यू के पास ये तीनों एबिलिटी है, वो वायलिन वादक भी है, नर्तक भी है और गायक भी है। उत्तर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, क्या पूछा है इसमें, ऐसा क्षेत्र बताइए जिसमें व्यक्तियों के पास कार, मोटरसाइकिल, साइकिल है लेकिन ऑटो रिक्शा नहीं है। तो पहले ये देख लेते हैं कि कौन सा सिंबल किसके लिए है। क्या कह रहे हैं, दी गई आकृतियों में वृत्त उन व्यक्तियों को दर्शाता है जिनके पास कार है। वृत्त का मतलब ये, इनके पास कार है। त्रिभुज उनको दर्शाता है जिनके पास मोटरसाइकिल है, इनके पास मोटरसाइकिल है। वर्ग उनको दर्शाता है जिनके पास ऑटो रिक्शा है, देखिए वर्ग ऑटो वाले हैं। आयत साइकिल वाले हैं, ये आयत जो है ये साइकिल वाले। पूछा है ऐसा क्षेत्र बताइए जिनमें व्यक्तियों के पास कार, मोटरसाइकिल, साइकिल है, यानी तीन चीजें हैं, ऑटो रिक्शा नहीं हो। अब देखिए ऑटो रिक्शा का मतलब ये, ये ऑटो रिक्शा के अंतर्गत आ रही है आकृति। तो अब देखिए यू व्यक्ति देखिए, यू के पास साइकिल भी है, यू के पास कार भी है, यू के पास मोटरसाइकिल भी है। क्या यू के पास ऑटो रिक्शा दिखाई दे रहा है? अगर ये इस वर्ग के अंतर्गत होता तो यू के पास जो है ऑटो रिक्शा हो जाता। तो यू के पास ऑटो रिक्शा को छोड़कर बाकी तीनों चीजें हैं, तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी। यानी यू एक ऐसा व्यक्ति है जिसके पास ऑटो रिक्शा को छोड़कर बाकी सारे वाहन हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसे डॉक्टरों की संख्या जो ना तो इंजीनियर हैं और ना ही अच्छे वक्ता हैं। देखिए डॉक्टर के लिए कौन सा वाला सी, यानी ये सर्कल में जितने लोग हैं वो सब डॉक्टर हैं। सात छह पांच दो, ये जो संख्या है ये डॉक्टरों की संख्या है, लेकिन हमसे कह रहे हैं कि ना तो वो इंजीनियर हो और ना ही वो अच्छे वक्ता हो। तो इस सर्कल में एकमात्र ऐसी संख्या ये है जो केवल और केवल क्या है, डॉक्टर है। तो आंसर क्या जाएगा इसके लिए? ऑप्शन ए दो। नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन, स्नातक शहरी महिलाओं को कौन सा क्षेत्र निरूपित करता है? देखिए स्नातक यानी ये सर्कल के अंतर्गत आ गए, शहरी, अब शहरी में कौन कौन सी रह गई? पांच और सात संख्या रह गई। क्या हो गया? स्नातक शहरी महिलाएं। अब महिला कहां है? इसमें है। महिला त्रिभुज में है, स्नातक इस सर्किल में है, शहरी इस सर्किल में है, यानी स्नातक शहरी महिला क्या हो गया? पांच। आंसर क्या आ गया इसके लिए? ऑप्शन बी, तीनों जो है वो पांच के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे तीन आकृतियां दी गई हैं जो स्नातकों, स्नातकोत्तरों और अधिकारियों को निरूपित करती हैं। कौन सा भाग निरूपित करता है कि सभी अधिकारी स्नातक और स्नातकोत्तर हैं? सभी अधिकारी स्नातक और स्नातकोत्तर, सबसे आसान क्वेश्चन जिसमें कुछ करना ही नहीं है। तीनों को देखना है, तीनों कौन है? केवल और केवल एक ऐसा ये व्यक्ति है जी जो इस वाले सर्किल में भी आ रहा है यानी स्नातक भी है, इस वाले सर्किल में भी आ रहा है यानी अधिकारी भी है, और इस वाले सर्किल में भी आ रहा है तो स्नातकोत्तर भी है। आंसर क्या हो गया? जी। नेक्स्ट, निम्न आकृति में प्रदर्शित है पुलिस अधिकारी सर्किल को, यानी ये क्या है? पुलिस अधिकारी के लिए है, और त्रिभुज किसके लिए है? भ्रष्ट के लिए है, और कवि वर्ग के लिए है, ये कवि हो गए, और बच्चा क्या रह गया? आयत, ये विवाहित, मैरिड हो, विवाहित। पूछा क्या है? ऐसे अविवाहित पुलिस अधिकारियों का क्षेत्र बताइए जो भ्रष्ट नहीं है किंतु कवि है। देखिए अविवाहित यानी इतने लोग तो विवाहित हैं, इनको हमें देखना ही नहीं है, यानी जो इस आयत के अंतर्गत हैं उनको हमें देखना ही नहीं है। क्या देखना है? ऐसे अविवाहित पुलिस अधिकारी, देखिए पुलिस अधिकारी किसमें है? व्रत में है। तो अब देखिए व्रत में, जैसे ये व्रत है, ये पुलिस अधिकारी है, तो कौन कौन सी संख्या निकल गई? दो निकल गई, तीन निकल गई और चार निकल गई, क्योंकि ये विवाहित लोगों में आ गए। तो अब दो भी कट हो गया, तीन भी कट हो गया, चार भी कट हो गया। जो भ्रष्ट नहीं है, यानी भ्रष्ट अब इस त्रिभुज में है, इस त्रिभुज में सारे के सारे लोग जो हैं वो भ्रष्ट है। अब दो भी निकल गया, तीन भी निकल गया, चार भी निकल गया, बारह भी निकल गया, तेरह भी निकल गया। अब बची क्या संख्या रह गई? आठ और नौ। तो हमें साथ में कवि भी देखना है, तो कवि जो है वो इस वाले वर्ग के अंतर्गत आ रहा है, नौ नहीं आ रहा है, तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन ए, यानी आठ।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, नीचे चित्र में वृत्त पी मेहनती व्यक्तियों को निरूपित करता है, यानी ये क्या है, ये मेहनती लोग हैं जो पी के अंतर्गत आ रहे हैं। क्यू बुद्धिमान है, ये बुद्धिजीवी हो गए, बुद्धिमान। और आर सच्चे व्यक्ति है, आर जो है कैसे है, ईमानदार व्यक्ति हैं, सच्चे व्यक्ति हैं। और साथ में अच्छा ईमानदार और सच्चे में अंतर है, ये ईमानदार है, सच्चे व्यक्ति और ईमानदार व्यक्ति यहां पर अलग अलग दे रखे हैं। पूछा क्या है, कितने ऐसे व्यक्ति हैं जो बुद्धिमान, ईमानदार और सच्चे हैं किंतु मेहनती नहीं है। मेहनती नहीं है का मतलब इस सर्किल से हमने इसको खत्म कर दिया, इसको हमें देखना ही नहीं है। हमें देखना है जो बुद्धिमान है, ईमानदार है और सच्चे हैं। देखिए ये वाली संख्या देखिए छह, ये छह इस वाले में भी है यानी सच्चे भी है, ये छह ईमानदार में भी है, ये छह बुद्धिमान में भी है। तो उत्तर क्या हो जाएगा, छह। देखिए छह मेहनती से अलग है, मेहनती वाला जो सर्किल है वो अलग है। अब आप इस क्वेश्चन के लिए कमेंट सेक्शन में जाके ये बताएंगे कि जो सारी योग्यताएं रखता है, जो बुद्धिमान भी है, मेहनती भी है, ईमानदार भी है और सच्चा है, ऐसे लोगों की संख्या कितनी है। इसका आंसर आप जो है कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बस्ती में 30 से 55 वर्ष की आयु वर्ग के लोगों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। बड़ा सर्किल जो है वो नौकरी करने वाले लोग हैं, छोटा सर्किल पिछड़े अशिक्षित लोग हैं और त्रिभुज जो है वो शिक्षित लोग के लिए है। अब क्या पूछा है, नौकरी करने वाले पिछड़े अशिक्षित लोगों की संख्या, यानी नौकरी करने वाले, ये नौकरी करने वाले पिछड़े अशिक्षित लोगों की संख्या कितनी है। देखिए पांच जो है, ये पांच, ये अशिक्षित लोगों में भी आ गए और नौकरी करने वाले लोगों में भी आ गए, तो पांच अनुपात यानी यहां से यहां तक नौकरी करने वाले पिछड़े अशिक्षित लोगों की संख्या कितनी हो गई, पांच। अब कह रहे हैं केवल शिक्षित, केवल पिछड़े और केवल नौकरी शुदा लोग। केवल शिक्षित आठ, केवल पिछड़े सत्रह और केवल नौकरी शुदा लोग सात। ये कितना हो जाएगा अनुपात, आठ और सात पंद्रह सत्रह, पंद्रह पंद्रह तीस और दो बत्तीस, पांच अनुपात बत्तीस, ऑप्शन ए फर्स्ट। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें त्रिभुज शिक्षित लोगों के लिए है, सर्किल नियोजित लोगों के लिए है और ये वर्ग जो है वो पिछड़े लोगों के लिए। पूछा क्या है, कितने शिक्षित लोग नियोजित हैं। देखिए शिक्षित लोग यानी इस त्रिभुज के अंतर्गत कितने लोग हैं, आठ, पंद्रह, छह और छह। हमसे कह रहा है कितने शिक्षित लोग जो कि नियोजित है, नियोजित का मतलब सर्किल, इस सर्किल में और त्रिभुज में कौन सी संख्या आ रही है, छह और ये वाली छह, तो छह और छह मिला के कितने हो गए, बारह लोग। कितने शिक्षित लोग हैं जो कि नियोजित हैं, बारह लोग। आंसर क्या आ गया, ऑप्शन ए बारह। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर सैतालीस और अड़तालीस के लिए क्या है, ये डिटेल दे रखी है। त्रिभुज कार के लिए है, आयत बस के लिए है और वृत्त ट्रेन के लिए है और ये आकृति जो है साइकिल के लिए। पूछा क्या है, निम्न में से कौन से परिवहन के दो साधन लोगों द्वारा सबसे अधिक प्रयोग में किए जा रहे हैं, कार या बस। अब देखिए, अगर हम त्रिभुज के बारे में बात करें तो त्रिभुज कार के लिए है। अगर हम कार को देखें तो कार कितने लोग चला रहे हैं, चालीस, बीस और दस। कितने लोग चला रहे हैं, सत्तर लोग। इसके बाद अगर हम बस के बारे में बात करें तो बस कितने लोग चला रहे हैं, बस आयत की है सौ, पचास और दस, यानी सौ, पचास और ये वाला पचास और ये दस, तो कितने चला रहे हैं, दो सौ दस। बस कितने लोग चला रहे हैं, दो सौ दस। अगर ट्रेन के बारे में बात करें, देखिए ट्रेन क्या है, सर्किल, यानी सौ, सौ, सौ एक हो गए, सौ ये हो गए और पचास प्लस पचास प्लस पचास और रह गए, और ये दस और ये बीस, यानी सर्कल में जितनी संख्याएं हैं वो सब किसकी है, ट्रेन के लिए है। ये सौ, ये वाले सौ, ये तीन पचास और दस बीस, कितना हो गया, सौ और सौ दो सौ, ये तीन सौ, तीन सौ पचास और तीन सौ अस्सी। ट्रेन कितने लोग चला रहे हैं, तीन सौ अस्सी लोग चला रहे हैं। और अगर साइकिल के बारे में बात करें, देखिए साइकिल पचास और पचास सौ और बीस, पचास प्लस पचास प्लस बीस यानी एक सौ बीस। क्या है प्रश्न? अब देखिए कार या बस, कार और बस को मिलाकर, कार और बस को मिलाकर कितने लोग हो गए, दो सौ अस्सी। कार सत्तर लोग, बस दो सौ दस, तो मिलाकर कितने हो गए, दो सौ अस्सी। कार और साइकिल, कार और साइकिल एक सौ बीस और सत्तर कितने हो जाएंगे, कार और साइकिल, यानी ये ऑप्शन ए के लिए हो गया, ये ऑप्शन सी के लिए है। कार और साइकिल, कार और साइकिल सत्तर और एक सौ बीस कितने हो जाएंगे, एक सौ नब्बे। और बी वाला ऑप्शन किसका है, बस और साइकिल, बस और साइकिल, बस कितने हैं दो सौ दस, ये एक सौ बीस, ये कितना हो जाएगा दो सौ, तीन सौ, तीन सौ तीस। बी वाला ऑप्शन तीन सौ तीस का हो गया। और चौथा ऑप्शन है डी, ज्ञात नहीं कर सकते, यानी हमें जो उत्तर देना है वो इन तीन ऑप्शन में देना है, कार बस, कार साइकिल या बस साइकिल। तो इसमें सबसे ज्यादा जो ऑप्शन में संख्या जो आ रही है वो किसमें आ रही है, बी में। यानी क्या है, लोगों द्वारा सबसे अधिक प्रयोग किए जाने वाले वाहन कौन से हैं, बस और साइकिल। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वैसे क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे, एकमात्र साधन अकेला कौन सा था, ट्रेन, लेकिन ट्रेन कहीं ऑप्शन में है नहीं, तो यहाँ पर जो हमें उत्तर देना है वो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देना है। तो क्या हो जाएगा इसके लिए आंसर, ऑप्शन डी।
क्या पूछा, कितने लोग ऐसे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर 48, कितने लोग ऐसे हैं जो ट्रेन से यात्रा करते हैं साथ ही साथ कार या बस से भी, लेकिन साइकिल से नहीं करते। कितने लोग ऐसे हैं जो ट्रेन से यात्रा करते हैं, यानी इस सर्किल के बारे में बात कर रहे हैं, जो साथ में कार से या बस से भी यात्रा करते हैं लेकिन साइकिल से नहीं करते, यानी इसमें से इसको हटा देंगे। अब देखिए 50 और 10 और 20, यानी ये 50 लोग जो है और ये 10 लोग और ये 20 लोग, ये साइकिल से यात्रा नहीं कर रहे हैं, बाकी किससे कर रहे हैं? देखिए ये 50 आयत क्या है, बस से भी यात्रा कर रहे हैं और ट्रेन से भी यात्रा कर रहे हैं। ये 10 बस से, ट्रेन से और कार से यात्रा कर रहे हैं, और ये 20 ये कार से और ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं। तो कितना आंसर हो जाएगा, 50 और 20 70 और 10 80। 80 क्या है, ये वाला है, यानी उत्तर क्या आ जाएगा, option A C. Next question है क्वेश्चन नंबर 49, नीचे की आकृति का कौन सा भाग ऐसे लोगों को प्रदर्शित करता है जो शिक्षित तथा रोजगार करने वाले हैं लेकिन उनका रोजगार पक्का नहीं है। देखिए त्रिभुज जो प्रदर्शित कर रहा है वो किसको कर रहा है, जिनका रोजगार पक्का है, यानी त्रिभुज के अंतर्गत जितनी आकृति के रूप में जो लिखा हुआ है अल्फाबेट्स, बस इनका ही रोजगार पक्का है, बाकी किसी का रोजगार पक्का नहीं है। पूछा क्या है, ऐसे शिक्षित तथा रोजगार करने वाले हैं, शिक्षित तथा रोजगार करने वाले हैं लेकिन उनका रोजगार पक्का नहीं है। यानी देखिए ये बी जो है ये शिक्षित भी है और रोजगार करने वाले भी हैं, ऐसे ही डी शिक्षित भी है और रोजगार करने वाले हैं, तो इसके लिए उत्तर क्या हो जाएगा, बी और डी। बी और डी। देखिए ई जो है, ई क्यों नहीं होगा, क्योंकि ई का रोजगार पक्का है। यहां पर कह दिया उनका रोजगार पक्का नहीं है, और ई रोजगार करने वाले भी हैं, शिक्षित भी हैं, लेकिन साथ में क्या है, उनका रोजगार पक्का है, तो हमने इसलिए ई को हटा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए ए किसके लिए है, गणित वालों के लिए ये सर्किल, और बी किसके लिए है, जीव विज्ञान के लिए, और सी किसके लिए है, भौतिक विज्ञान के लिए। प्रश्न में पूछा गया है कि कितने छात्रों ने दोनों भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान को चुना है। देखिए भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान को चुनने वाले छात्रों की संख्या, ये छह जो है, ये छह छात्रों ने गणित को भी चुना है और साथ में भौतिक विज्ञान को और जीव विज्ञान को चुना है, क्योंकि तीनों में आ रहा है। और साथ में ये 20 ऐसे छात्र हैं जिन्होंने भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों को चुना है। तो हमारे लिए उत्तर क्या हो जाएगा, 20 और 6 26। अगर यहां पे ये कहते कि ऐसे कितने छात्र हैं जिन्होंने केवल भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान को ही चुना है, जैसे ही केवल लग जाता तब आंसर इसके लिए क्या आ जाता, 20। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि कुल ऐसे कितने छात्र हैं जिन्होंने जीव विज्ञान और भौतिक विज्ञान को चुना है, तो 6 भी इसके अंतर्गत काउंट हो जाएंगे। उत्तर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, अड़सठ छात्रों वाली कक्षा में चौंतीस छात्रों ने केवल बहस में सहभागिता की। देखिए इमेज से समझते हैं, यानी ये सर्किल जो है वो बहस वालों के लिए हो गया, ये वाला सर्किल जो है ये प्रश्नोत्तरी के लिए हो गया। अब समझते हैं टोटल छात्र जो है इन सर्किलों को मिलाकर 68 है, जिनमें से अड़सठ छात्र में से चौंतीस छात्रों ने केवल बहस, यानी चौंतीस छात्र ये वाले, कौन से वाले, ये वाले, यहां से यहां तक वाले, ये चौंतीस छात्र हैं जिन्होंने केवल बहस करी। इसके बाद आठ छात्र ऐसे हैं जिन्होंने प्रश्नोत्तरी और बहस दोनों करी, यानी ये वाले छात्र, ये कितने हैं, आठ हैं। आप कह रहे हैं यदि कक्षा के प्रत्येक छात्र ने इन दोनों प्रतिस्पर्धाओं में से कम से कम किसी एक में सहभागिता की हो तो कितने छात्रों ने प्रश्नोत्तरी में सहभागिता की। टोटल छात्र कितने हैं, अड़सठ है। अड़सठ में से टोटल जो है अब तक के छात्र जो केवल बहस वाले हैं उनको और दोनों को ऐड करके हम घटा देंगे, तो अड़सठ में से कितना हो जाएगा, बयालीस, तो कितना आ जाएगा, छब्बीस। यानी केवल प्रश्नोत्तरी वाले कितने लोग रह जाएंगे, ये वाले, केवल प्रश्नोत्तरी वाले छब्बीस, ये छब्बीस कितने रह जाएंगे, छब्बीस। कितने छात्रों ने प्रश्नोत्तरी में सहभागिता की? देखिए अगर यहां पे प्रश्न पूछा जाए केवल प्रश्नोत्तरी में तब तो आएगा 26, और आपसे पूछा जा रहा है कुल, देखिए तो कितने छात्रों ने प्रश्नोत्तरी में सहभागिता की, तो ये आठ छात्र जो है ये भी तो प्रश्नोत्तरी के साथ वाले हैं, तो 26 और 8 34, उत्तर कितना आ जाएगा 34। अगर यहां पे पूछते केवल प्रश्नोत्तरी तब आंसर आता 26, और पूछा रहा प्रश्नोत्तरी में तो जो इस सर्किल के अंतर्गत संख्या है वो सभी काउंट हो जाएंगे, छब्बीस और आठ चौंतीस। तो इस तरीके से ये आज की जो हमारी क्लास थी ये वेन आरेख के हमने इसमें आज दूसरे टाइप वाले क्वेश्चन किए हैं। तो टोटल इस पर दो ही क्लास थी, दोनों ही क्लासों में हमने अलग-अलग टाइप के प्रश्न लिए हैं। चलिए आज की क्लास में बस इतना ही रहने देते हैं। धन्यवाद।